तो Payback Period Method जो कि Capital Budgeting का एक टेक्निक है, इस मेथड में हम क्या मतलब होता है इस मेथड का, क्या फॉर्मूला होता है और इवन कैश फ्लो में हम Payback Period Method को कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये भी हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जैसा हमने पहले ही Capital Budgeting के वीडियो में डिस्कस कर रखा है कि Capital Budgeting क्या होता है, उसके मेथड, प्रोसेस एंड ऑल, उस टाइम हमने डिस्कस किया है कि Payback Period Method क्या होता है कि एक non discounted cash flow technique है जो कि ट्रेडिशनल मेथड को बिलोंग करती है। मीन्स इस मेथड में टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर नहीं किया जाता है। ये सारी बातें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि एग्जैक्टली Payback Period Method किसे कहते हैं और इससे कैलकुलेशन कैसे की जाएगी। तो Payback Period Method represent the number of years required to recover the original cash outlay invested in a project. Payback Period Method क्या रिप्रेजेंट करता है? नंबर ऑफ ईयर्स को। मतलब जब भी आप Payback Period Method कैलकुलेट करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो किसमें आएगा? नंबर ऑफ ईयर्स में आएगा। जो क्या बताता है कि उस, कि जो भी कैश आउटले जा रहा है, मतलब जो कैश आप इन्वेस्ट कर रहे हो प्रोजेक्ट में, वो कितने सालों में आपको रिकवर हो जाएगा। Okay, it means where the total earnings और नेट कैश इनफ्लो भी हम उसे कहते हैं, from investment equal to total outlay, जहाँ पे टोटल अर्निंग जो आपको उस प्रोजेक्ट से मिलने वाली है इक्वल हो जाती है टोटल आउटले के, जो आपसे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, जो आपसे क्या वो कॉस्ट लगने वाली है, जो दोनों इक्वल करती है जिस टाइम पीरियड पे, वो पीरियड कहलाता है Payback Period. मतलब अल्टीमेटली Payback Period क्या हो गया कि वो टाइम पीरियड जब हम जितना भी इन्वेस्ट कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट में वो हमें रिटर्न मिल जाएगा, कितने सालों में वो सारा का सारा पैसा मुझे रिटर्न मिल जाएगा जितना मैंने लगाया है, तो उसको ही Payback Period Method कहते हैं। अच्छा, तो क्या एक्चुअली Payback Period Method में क्या चीज़ होती है? कैश इनफ्लो होता है। कॉस्ट तो हम इन्वेस्टमेंट के लगाते ही हैं, पर जो हमें रिटर्न मिलता है, जो हमें इनफ्लो आती है, दैट इज़ कैश इनफ्लो, वो मेनली दो तरीके से आती है। एक तो होती है इवन कैश इनफ्लो, दूसरी होती है अनइवन कैश इनफ्लो। अब जब भी हम प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे होते हैं तो एक केस तो ये रहता है कि हमें पता है कि हर साल हमें 20 लाख रुपए आ ही जाएँगे, मीन्स जो हर साल की इनकम आने वाली है उसका अमाउंट फिक्स है, आपको पता है कि यही कैश हर बार आपको इनफ्लो होगी, तो उसे कहते हैं इवन कैश इनफ्लो। पर हर टाइप के प्रोजेक्ट या इन्वेस्टमेंट में ये पॉसिबिलिटी नहीं होती है कि हम ये पता रखें कि हर साल सेम कैश आने वाली है। कई बार ऐसा होता है कि कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे होते हैं जिसमें हम कैश एग्जैक्टली कितनी ही आएगी या सेम कैश आएगी हर बार, सेम कैश हम एज्यूम नहीं कर सकते या सेम कैश ही आए ऐसा नहीं होता है। हर साल का कैश का इनफ्लो अलग-अलग होता है, तो उसे हम कहते हैं अनइवन कैश इनफ्लो। तो हम दोनों ही केसेस में Payback Period Method को अलग तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि फॉर्मूला क्या है इसका, इवन कैश इनफ्लो का और अनइवन का। तो इवन कैश इनफ्लो, जब आपको पता है कि कैश सेम आएगी हर साल, जितने साल भी प्रोजेक्ट है उस साल की इनकम सेम होने वाली है, तो हम फॉर्मूला क्या लगाते हैं, payback period is equal to original investment divided by net, net cash inflow. Okay, where net cash inflow means earning before depreciation and after tax. तो payback period मतलब क्या हो गया, आपने जो Investment में लगाया, जो कॉस्ट लगाई, डिवाइडेड बाय आपको जो पैसा आने वाला है, net cash inflow, annual net cash inflow, आपको हर साल जो इनकम आने वाली है उससे डिवाइड कर देना है और जो रिजल्ट होगा that is payback period. पर अब ये बात है कि नेट कैश इनफ्लो का मतलब क्या हो गया, नेट बोल रहा है, एनुअल नेट कैश इनफ्लो का मतलब क्या हो गया, earning before depreciation and after tax. ऐसी इनकम जिसमें टैक्स तो डिडक्ट कर दी गई है पर डेप्रिसिएशन को डिडक्ट नहीं किया गया है, इस तरह की इनकम को हम यहाँ पे इनकम मानेंगे, क्योंकि डेप्रिसिएशन को इसलिए हम नहीं करते हैं, उसको डिडक्ट नहीं, बिफोर डेप्रिसिएशन का मतलब डेप्रिसिएशन इनकम में इंक्लूड रहेगा, हम डेप्रिसिएशन का अमाउंट डिडक्ट नहीं करेंगे। और ऐसा इसलिए करते को, अ, यहाँ पे Financial Management में, क्योंकि डेप्रिसिएशन एक नोशनल कॉस्ट होती है। एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो डेप्रिसिएशन की जो कॉस्ट लग रही है ये एक प्रोविज़न है, तो वो कैश में एक्सपेंस नहीं होता है। जब कैश में एक्सपेंस नहीं होता है तो उसको हम एक्सपेंस की तरह ट्रीट क्यों कर रहे हैं, तो हम इसलिए डेप्रिसिएशन को बिफोर रखते हैं, कि मतलब डेप्रिसिएशन डिडक्ट किए बिना की इनकम। तो इसीलिए पर टैक्स के लिए क्या होता है कि टैक्स तो हमेशा डेप्रिसिएशन वगैरह सारे एक्सपेंस होने के बाद ही टैक्स कैलकुलेट की जाती है। तो वो नेट कैश इनफ्लो क्या हो गया, ऐसी इनकम जिसमें डेप्रिसिएशन तो डिडक्ट नहीं की गई है लेकिन टैक्स डिडक्ट किया गया हो। अच्छा, ये फॉर्मूला याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है। जैसे नॉर्मली हमें पता होता है कि अगर किसी ने मुझसे, अ, एक लाख रुपए ले लिए, कितना एक लाख रुपए किसी ने लिया, और मुझे पता है कि वो हमें हमेशा एक एक हज़ार रुपये करके वापस करेगा, एक हज़ार रुपये करके वो हर बार हमें वापस करेगा, तो हमें पता है कि हमारा पैसा कितने दिनों में रिकवर आएगा। हम क्या कहते हैं कि भाई एक लाख दिया है, एक एक हज़ार करके वो देगा, तो इट मीन्स वो कितने दिनों में हमें रिटर्न कर देगा, सौ दिन, मतलब अगर हर दिन एक एक हज़ार देगा तो सौ दिन में हमें रिटर्न कर देगा। तो हमने क्या किया, one lakh divide by one thousand. Similarly हमें पता करना है कि जितना हमने इन्वेस्ट किया वो कितने साल में रिटर्न आ जाएगा, तो हमने कितना इन्वेस्ट किया डिवाइडेड बाई हर महीने कितना आने वाला है या हर साल कितना आने वाला है, ये एनुअल होता है, हर साल कितना आने वाला है, हमें एग्जैक्टली रिजल्ट मिल जाता है क्योंकि Payback Period ईयर में होता है। ओके, अब हम देखते हैं कि अगर कैश इनफ्लो अनइवन हुई तो क्या फॉर्मूला होता है, जब हमें पता नहीं है कि कैश कौन से अमाउंट से आएगी, कभी दो लाख आएगी, कभी दस लाख आएगी, कभी पंद्रह लाख आएगी, कभी एक लाख ही इनकम होगी, तो उस केस में हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो payback period is equal to E plus B divide by C. अब यहाँ पे ई क्या होता है, is equal to number of years immediately preceding the year of final recovery. मतलब ई डिनोट करता है उस नंबर ऑफ ईयर को जिस ईयर्स तक आपकी रिकवरी होने वाली है। मतलब कि Previous year, immediately preceding year, इस साल की रिकवरी, रिकवरी की बात कर रहे हैं कि इस साल तक हमें 4 लाख मिल जाएंगे, तो 4 लाख इस साल मिल रहे हैं, इसके पहले वाले ईयर को हम ई कहेंगे। ओके, देन बी हम किसे कहेंगे, balance amount to to be recovered. अभी हमारा जितना अमाउंट रिकवर करने को बचा हुआ है, 4 लाख में से कितना अमाउंट अभी, अभी हमें पेमेंट कर, मिलने को बाकी है, तो balance amount to be recovered. And C is equal to what, cash inflow during the year of final recovery. Final recovery जो जिस ईयर हमें कंफर्म कर देते हैं कि हाँ ये रिकवरी का ईयर कंफर्म है, इस ईयर तक पूरी पेमेंट आ जाएगी, तो उस ईयर एक्चुअली कितना इनफ्लो होने वाला है उसे हम कहते हैं सी। तो formula is equal to E plus B by C. Exactly अगर जब हम, जब हम अनइवन कैश फ्लो का, अ, कैलकुलेशन करेंगे पे बैक पीरियड का, तो वहाँ पे आपको बहुत अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा फॉर्मूला। अनइवन कैश इनफ्लो में होता है एग्जैक्टली ऐसा है कि जैसे कि हमको पता होता है कि 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल ऐसे इन कैश आने वाली है, पर जो मेरी 10 लाख लगी है वो किसी पाँचवें साल में नहीं एग्जैक्टली 10 लाख हमारा कवर हो रहा है, छठे साल में एग्जैक्टली कवर नहीं हो रहा है, 5 और 6 के बीच में कवर हो रहा है। तो एग्जैक्ट पीरियड हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो वो जो एग्जैक्ट पीरियड जो 5 एंड 6 के बीच का पीरियड कैलकुलेट करना होता है वही है। तो फिफ्थ पीरियड हो गया ई, सिक्स पीरियड में जो इनकम आने वाली हो गई वो सी, और फिफ्थ और सिक्स के टोटल इनकम के डिफरेंस को हम बी कहेंगे। तो ये कैलकुलेशन जब हम न्यूमेरिकल करेंगे तो क्लियर हो जाएगी। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये, अ, पूरा लगाने के लिए आपको Financial Management जब कैलकुलेशन हम करते हैं, मैंने ऑलरेडी लेवरेज में भी ये बता रखा है, पर मैं यहाँ पे फिर से बताती हूँ क्योंकि ये EBT, PBT जो भी बार बार आता है, profit after tax, profit before depreciation, तो इसके लिए आपको प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट का पता होना बहुत ज़रूरी है। एक बार जल्दी से इसको रिव्यू करते हैं। इसमें क्या होता है कि सेल्स या रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो आपकी इनकम है उसमें से सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट को लेस करते हैं, जो आता है वो कॉन्ट्रीब्यूशन कहलाता है। उसमें से हम फिक्स कॉस्ट को लेस कर देते हैं, जो आता है वो earning before interest and tax या ऑपरेटिंग प्रॉफिट कहता है। उसमें से हम इंटरेस्ट लेस कर देते हैं, जो आता है वो अर्निंग बिफोर टैक्स कहलाता है या प्रॉफिट बिफोर टैक्स कहलाता है। मतलब प्रॉफिट बिफोर टैक्स के पहले तक हमने सारा एक्सपेंस लेस कर दिया, डेप्रिसिएशन वगैरह जितने भी खर्चे होते हैं सब खर्च। उसके बाद क्या करते हैं, सिर्फ टैक्स लेस करते हैं। टैक्स लेस करने के बाद जो आता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, उसमें से अगर प्रेफरेंस डिविडेंड देना हो तो वो दे देते हैं। उसके बाद जो इनकम आती है that is earning for equity share holder. हम चाहे एनपीवी कैलकुलेट करें, चाहे आईआरआर कैलकुलेट करें, चाहे हम, आ, पे बैक कर रहे हो, कोई भी कर रहे हो, हमें ये पीबीटी, पैट, ईबीटी का हमेशा टर्म्स मिलते रहेंगे, तो हमें ये पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली ये कैसे आता है। तो चलिए अब हम एक न्यूमेरिकल लेते हैं, राइट। न्यूमेरिकल ले रहे हैं। न्यूमेरिकल क्या है कि a project cost rupees 50 lakh and earns annually a profit of rupees 10 lakh after depreciation at the rate of 8% per annum but before tax of 50%. Calculate payback period.
मतलब क्या हो गया कि एक प्रोजेक्ट है जो जिसमें पैसा कितना लगने वाला है, पचास लाख पैसे लगने वाले हैं, और इस प्रोजेक्ट्स में जो हमें हर साल इनकम आने वाली है एनुअली, हर साल की जो इनकम आने वाली है वो कितनी है, दस लाख। तो बोला है हर साल दस लाख आने वाले, तो मतलब that is question of even cash inflow या uneven cash inflow. Obviously even cash inflow, क्योंकि हमें पता है कि दस लाख फिक्स है, दस लाख ही इनकम हर साल आएगी। तो कैश फ्लो कैसा, इनफ्लो जो आने वाला है वो कैसा, इवन है, सेम है, हर साल दस लाख आने वाला है। ओके, तो फॉर्मूला हम अनइवन इवन कैश इनफ्लो का लगाएँगे। उसके बाद क्या कह रहा है कि ये जो दस लाख का प्रॉफिट दिख रहा है हर साल का, वो कब का है, after depreciation at the rate of eight percent. इस दस लाख के प्रॉफिट में से डेप्रिसिएशन का अमाउंट डिडक्ट कर दिया गया है, बट बिफोर टैक्स फिफ्टी परसेंट, पर अभी इस प्रॉफिट में से टैक्स को डिडक्ट नहीं किया गया है। ये दस लाख का प्रॉफिट हमारे लिए रॉ है अभी, अभी हमें इसे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बिठाने की ज़रूरत पड़ेगी। क्यों? क्योंकि हमें तो चाहिए होता है कुछ और, और यहाँ तो दे रहा है कि दस लाख है डेप्रिसिएशन चार्ज करने के बाद, पर टैक्स चार्ज करने के पहले। तो अब हमें पे बैक कैलकुलेट करना है, तो चलिए करते हैं। We know what is payback period. Payback period is equal to original investment divided by net cash inflow. Okay, तो ओरिजिनल Investment कितनी है, मतलब कॉस्ट ऑफ द Investment कितनी है, कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट कितनी है, पचास lakh. The next is what, net cash inflow हमें चाहिए। इसी फॉर्मूले में पुट करने के लिए हमें नेट कैश इनफ्लो चाहिए। अब नेट कैश इनफ्लो का मतलब क्या हो गया, ऐसी अर्निंग जो आफ्टर टैक्स हो, मतलब टैक्स उसमें से डिडक्ट कर दिया गया हो लेकिन डेप्रिसिएशन डिडक्ट ना किया गया हो। Okay, here given in question earning after depreciation but before tax. ऐसी अर्निंग दी गई जिसमें से डेप्रिसिएशन तो डिडक्ट है, दस लाख में से आठ परसेंट का डेप्रिसिएशन डिडक्ट है, पर टैक्स डिडक्ट नहीं है, बट बिफोर टैक्स। इसको हम ये भी कह सकते हैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जैसे मैंने वहां पे दिखाया था अर्निंग बिफोर टैक्स, ईबीटी या पीबीटी, क्योंकि सारे एक्सपेंसेस डिडक्ट हो चुके हैं, अभी टैक्स डिडक्ट करना बस बचा हुआ है। Okay, then normally we know tax is charge after deducting all expenses. Tax तभी चार्ज किया जाता है जब सारे खर्चे डिडक्ट कर दिए जाते हैं, तभी चार्ज किया जाता है। सो हेयर फर्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा कि डेप्रिसिएशन इज चार्ज्ड, डेप्रिसिएशन एक एक्सपेंस है जो कि चार्ज कर दिया गया है। Now what we do, we charge tax, क्योंकि टैक्स सारे एक्सपेंस के बाद करना होता है, तो हमें क्या करना होगा, पहले स्टेप में डेप्रिसिएशन ऑलरेडी चार्ज कर दिया गया है तो हमें सिर्फ टैक्स चार्ज करना है। Then second step is what, after that we add depreciation because we need earning after tax but before depreciation. अब डेप्रिसिएशन डिडक्ट कर दिया गया है, पर बिफोर डेप्रिसिएशन पाने के लिए हमें क्या करना होगा, डेप्रिसिएशन का अमाउंट ऐड कर देना होगा, सिंपल है। तो चलिए अब इसे सॉल्व करके देखते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स कितना दिया गया है, दस लाख दिया है, ठीक है, यही तो दिया है हमारा एनुअल प्रॉफिट बिफोर टैक्स का मतलब क्या हो गया, अर्निंग After depreciation but before tax. Okay, तो उसमें से हमने क्या किया, सबसे पहले टैक्स का अमाउंट डिडक्ट कर दिया, क्योंकि टैक्स हम तभी डिडक्ट करते हैं जब सारे खर्चे डिडक्ट हो चुके होते हैं। तो, तो यहाँ डेप्रिसिएशन का खर्चा डिडक्ट हो चुका है, तो लॉ हम टैक्स डिडक्ट कर देते हैं। टैक्स का रेट कितना है, 50%, तो 10 लाख का 50% हमने निकाल लिया, कितना आ गया, 5 लाख। अब हमें क्या करना होता है, ये जो आ गया हमारा क्या आ गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, पैट आ गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया। अब इसमें हमें क्या करना है, हमें चाहिए यही था कि profit after tax but before depreciation, यही तो हमारी नेट कैश इनफ्लो है। तो अब इसमें से हमें क्या करना है, बिफोर डेप्रिसिएशन के लिए हमें डेप्रिसिएशन ऐड कर देना है। डेप्रिसिएशन के परसेंटेज गिवन है 8%, तो सिंपल है, 50 लाख का 8% कॉस्ट कितनी थी प्रोजेक्ट की, 50 लाख, उसका 8% हमने डेप्रिसिएशन निकाल लिया, 4 लाख डेप्रिसिएशन आ गई, तो जो आया दैट इज 9 लाख, वो हमारा क्या हो गया, नेट कैश इनफ्लो या फिर earning after tax before depreciation. अब हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ फॉर्मूले पे पुट कर देना, pay back period is equal to original investment divide by net cash inflow, that is annual in cash inflow. फॉर्मूले में पुट करते हैं, 50 लाख की हमारी कॉस्ट थी, 9 लाख हमारा आ गया नेट कैश इनफ्लो, तो हमारा जो ईयर में आया आंसर क्या हो गया, 5.55 ईयर्स, मतलब इतने टाइम पीरियड में, इतने ईयर्स में आपका पूरा 50 लाख रिपे हो जाएगा अगर हर साल इसी तरीके की इनकम हुई तो। हर साल कितनी इनकम आनी है हमने, 9 लाख की। तो इस तरीके से हमने even cash inflow payback period में कैसे कैलकुलेट करते हैं देख लिया है। नेक्स्ट हम देख लेंगे कि अनइवन कैश इनफ्लो को अगर होता है तो हम पेबैक कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, keep watching, thank you.